हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि शिक्षा और रोजगार से संबंधित हर एक खबर आपको इस चैनल पर मिलेगी। दोस्तों, राजस्थान की एक और भर्ती रद्द, ब्रेकिंग न्यूज आई है। देखें कौन सी भर्ती रद्द हुई है और वापस अब कब होगी ये भर्ती। तो राजस्थान की दोस्तों एक और भर्ती रद्द कर दी गई है। ऑफिशियल न्यूज़ में आप लोगों के सामने लेकर आया हूं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं उस भर्ती के बारे में पूरी खबर। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं 2018 में 5 लाख आवेदन आए थे और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों के 2309 पदों की भर्ती रद्द कर दी गई है। जयपुर हाईकोर्ट प्रशासन के परीक्षा विभाग ने 2309 पदों के लिए जिला न्यायालय चतुर्थ श्रेणी भर्ती 2017 को शुक्रवार को रद्द कर दिया है। आदेश में कहा है कि भर्ती प्रक्रिया को पारदर्शी बनाने के लिए अब नए संशोधित नियमों से भर्ती होगी। इस भर्ती में सभी आवेदकों को शामिल करने के लिए आयु सीमा में छूट दी जाएगी। परीक्षा शुल्क भी दोबारा नहीं लिया जाएगा। भर्ती के लिए 8 फरवरी 2018 को आवेदन मांगे गए थे। उसी समय पाँच पॉइंट दस लाख आवेदन मिले थे। उधर भर्ती परिणाम जारी करने को लेकर शुक्रवार को अभ्यर्थियों ने अर्धनग्न होकर प्रदर्शन किया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों के 2309 पदों की जो भर्ती थी वो रद्द कर दी गई है। 5 लाख आवेदन इस पर आए थे और ये कहा गया कि भर्ती को पारदर्शी बनाने के लिए जो है इसके नियमों में संशोधन करके दोबारा भर्ती प्रक्रिया की जाएगी और जो आवेदक है उनसे शुल्क भी दोबारा नहीं लिया जाएगा। हालांकि आवेदकों को शामिल करने में आयु सीमा की छूट किए जाने की भी बात यहाँ पे की गई है। तो 8 फरवरी 2018 को आवेदन मांगे थे, 5 लाख आवेदन आए थे, लेकिन शुक्रवार को हाईकोर्ट प्रशासन ने जो है वो ये भर्ती प्रक्रिया जो है वो रद्द कर दी है। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।